कि हलो यह वालikköm बैक गाइस टु अधर वीडियो आज की वीडियो में मैं बताओंगा कि कहां तक मेरा जो गेम है वो प्रोग्रेस हो चुका है चांता हूँ काफी दिनों के बार में वीडियो बना रहा हूं आज से मैं वीडियो स्ट करना स्टाट कर दूंगा जो कि जो गेम से रिलेटेड होंगे तो थेंक यू गाइस फॉर यूर सपोर्ट पापा भी ठीक है तो फिर से हम लोग गेम स्टार्ट करने वाले तो आप सब अच्छे गेम बनाए होंगे आप हमें कमेंट सेक्षन में बता इसलिए देना चाहता हूं कि लास्ट टायम मैंने जो गेम बनाए ता गेम का अपडेट दिया था उसमें ज्यादा कुछ इन्फोर्मेशन नहीं दिया था मैंने इस गेम में मैं हमारे गेम वह कंपलीट हो चुक प्लेट प्लेट पर ताकि आप भी उसको खेल सकते हैं बेटा वर्जन के लिए यहां पर आप देखेंगे पहले जो में स्क्रीन था उसके लिए यहां पर ब्लैक कलर का पूरा स्क्रीन मैंने रखा था तो अभी क्या कि पूरा उसको ब्लैक थोड़ा सा टेंट दे दिया है जो गेंपले है वह दिखाई देगा क्योंकि यहां पर ग्रास होगरा है वह मुविंग है वह एनिमेटेड है तो वह ग्रास होगरा सब कुछ दिखना चाहिए इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा एक ब्लैक टेंट दिया है और बाकी सब नॉर्मल है लेकिन यह भी है कि अगर आपके जम्स जो है वह मुझे कंप्लीट हो जाता है यांकि यहां पर 9 है और आप जम्प करते हैं तो वह 8 हो जाता है तो मैं स्टार्ट में सोच रहा हूं 100 या 150 या 75 एक जम्स देदू और उसके बाद में जैसे आप आगे जाओगे तो यहां पर कॉइंस रहेंगे कोइंस क लिए तो वो सब आप लोग से शुलेक्ष बात है यहां पर जैसे और एक देख सकते हैं डिर्टली एड देखने के बाद में से आपको 100 जम्स मिल जाएंगे के यहां पर बहुत सारे ऐसे options में देने वाला हुआ यहां पर आपको तो पता होगा या question mark में मैंने यहाँ पर जो भी आपका play tutorial है वो सब कुछ दिया है कि tap on the screen to jump and jump direction is decided on the angle of the arrow okay so यह सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा and जैसे ही jump करते है and four jumps बचे है तो अगर jump जो है पहले में इसको target frame rate जो है 30 रखने वाला था लेकिन मैंने सोचा कि higher high end devices के लिए अच्छा खासा frame rate होना चाहिए तो मैंने frame rate का जो एक code था वो निकाल दिया है तो अभी जैसे आपका device रहेगा उस हिसाब से उसके frame rate के हिसाब से जो आपका mobile का device है वैसे frame rate चलेगा हमारे game में तो आप जैसे यहाँ पर zero हो जाता है यहाँ पर watch add आ जाता है तो यहाँ पर ads देखने के बाद ही आपको 100 jumps मिलेंगे उसके बाद में आप coins में coins भी add करने वाला वो coins अगर आप collect करते हो तो आपके पास 100 jumps फिर से आ जाएंगे तो जैसे मैं add देखता हूं यह देखिए यहाँ पर एक video add चलेगा जो कि game का end कहाँ पर है ओके सबसे important game का end की game खतम कैसे होगा तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा idea लगाया और getting over it जैसा vibe दिया है तो getting over it में क्या रहता है कि end पर जाते है नीचे अगर बार-बार हम नीचे गिरते हैं तो इसलिए बहुत सारे लोगों को issue होता है लेकिन यह जो है कि आपको end तक कैसे जाना यह देखिया है यह वाला यह वाला जब आप collect करते हो game में तो यह वाला जो ऑब्जेक्ट है रोज इसको अभी मैंने नाम कुछ नहीं दिया है यह अभी तक वांड है जो भी लोकी के पास जो वांड रहता है हाथ में जो stick रहती है वैसे वाले stick मैंने बनाने कोशिश किया तो यह वाला वांड है यह आप जैसे ही collect करते हो तो आप game जीट जाते हो मतलब game complete हो जाता है और मैंने पूरा gameplay खेलके भी देखा है close to 300 और 350 या फिर 400 maximum 400 steps में complete हो जाता है लेकिन अगर आप start करते हो एंड बार बार गिरते हो तो फिर आपको आपके सबसे वो जो game है उतने ज्यादा से ज्यादा steps लगेंगे थोड़ा सा medium hard है ज्यादा भी hard नहीं किया है मैंने game को इसको आप जैसे collect करते हो तब अभी मुझे एक winning का animation भी बना रहा है I hope आपको मेरा जो tutorial है वो पसंदाया होगा not tutorial the game update devlog पसंदाया होगा अगर आपको और भी updates देखने है and game development में interest रखते हो तो guys channel को subscribe करो like करो share करो thank you guys